अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Rushda's kitchen. आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद करते हैं अल्लाह के फजल करम से आप सब लोग खैर से ही होंगे। आज फिर नई रेसिपी के साथ हाजिर है। हम यहाँ पे Mumbai की फेमस pav bhaji की रेसिपी आपसे शेयर करेंगे। एक क्विक एंड इजी रेसिपी है, खाने में बहुत ही डिलीशियस बनती है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने 200 ग्राम कॉलीफ्लावर यानी कि फूल गोभी ले लिए है। एक छोटा सा कैप्सिकम उसको हमने चॉप में कट कर लिए है। एक छोटा गाजर उसको भी हमने कट करके रख दिया है। वन फोर्थ कप मटर ले लिए है। एक बड़ा टमाटर उसको हमने चॉप में कट कर लिए है। दो छोटे प्याज को हमने चॉप में कट कर लिए, बड़ा रहेगा तो एक ही ले लीजिएगा। यहाँ पे हमने दो बड़े आलूओं को इस तरीके से कट करके रख दिए है। सारी सब्जियाँ हमारी रेडी हो गई है। अब हम कुकर में आलू और सारे सब्जियाँ डाल देंगे। हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे, वन एंड हाफ ग्लास पानी डाल देंगे। अब इसे एक बार अच्छे से हमने मिक्स कर लिया, इसका लीड लगा लेंगे। हाई फ्लेम पे एक सीटी लेके पाँच मिनट के लिए स्लो कर देंगे ताकि सारी सब्जियाँ अच्छे से गल जाए। जब तक सब्जियाँ गल रही है मसाला रेडी कर देंगे। उसके लिए हमने एक पैन रख दिया, उसमें दो टेबल स्पून भर के ऑयल डाल दिए है, वन टेबल स्पून भर के बटर डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे। अब हम प्याज चॉप किया हुआ वो डाल देंगे। अब इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक ये लाइट गोल्डन में नहीं आता, इसी तरह से हम चलाते रहेंगे। प्याज का कलर लाइट गोल्डन हो गया, one and half teaspoon ginger garlic paste डाल देंगे। अब इसे अच्छे से हम एक से दो मिनट इस तरीके से भून लेंगे ताकि इसकी रॉ स्मेल चली जाए। अभी अच्छे से भून गया, हमने दो मिनट इसे अच्छे से भून लिए हैं। अब इसमें टमाटर डाल देंगे और हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे। थोड़ा कम ही डाल देंगे क्योंकि हमने पहले भी डाले हैं, इसलिए हमने कम डाल दिए है। अब इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए रख देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसे एक बार अच्छे से चला लेंगे। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें पाउडर मसाले डाल देंगे। हाफ टी स्पून हल्दी powder, one teaspoon red chilli powder. यहाँ पे हमने एवरेस्ट का pav bhaji मसाला ले लिए हैं, ये हम दो टीस्पून भर के डाल देंगे। अब सारे मसाले को अच्छे से पका लेंगे। इसमें हमें ज़्यादा मसाले नहीं डालना है, कोई और मसाले हमने नहीं डाले हैं, बस हल्दी मिर्च पाउडर और एवरेस्ट का pav bhaji मसाला डाला। अब हमने हाफ कप पानी डाल दिए हैं ताकि मसाले जले नहीं। अब मसाले भूनने के लिए हम पाँच मिनट इसे कवर करके रख देंगे ताकि सारे मसाले अच्छे से भून जाए। पाँच मिनट हो गए, अब देख सकते हैं सरफेस पे ऑयल भी आ गया है। इसका रेड कलर आने के लिए हम यहाँ पे Kashmiri red chilli powder one teaspoon डाल देंगे ताकि और अच्छा कलर आ जाए, जैसा हम स्ट्रीट स्टाइल और होटलों में खाते हैं। अब हम इसमें आधा ग्लास और पानी डाल देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से भून जाए। अब सारी चीज़ें जब तक भून रही है हम सब्जियों को देखेंगे। सब्जियाँ भी हमारे अच्छे से गल गई हैं। अब हम इसे मैशर से हल्के से मैश कर लेंगे, ज़्यादा मैश नहीं करना, बस इसे दरदरा रखना है, बस हमें इतना ही करना है। अब हम इसे मसाले में डाल देंगे। हमारा मसाला भी अच्छे से फ्राई हो गया, आप देख सकते हैं। अब सारी सब्जियां इसमें डाल देंगे। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
ताकि सारे सब्ज़ियाँ मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें वन फोर्थ का पानी डाल देंगे, क्योंकि हम इसे दस मिनट स्लो फ्लेम पे रखेंगे तो ज़्यादा ठीक हो जाएँगी। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा और दो टेबल स्पून पानी डाल देंगे। इसकी कंसिस्टेंसी हमें थोड़ी पतली ही रखना है, क्योंकि जब ये ठंडी हो जाती है तो बहुत सारी ठीक हो जाती है। अब हमने इसे और दो से तीन टेबल पानी डाल दिए। हमें नमक थोड़ा कम लग रहा था, वो भी हमने डाल दिए है। अब इसे कवर करके हमने दस मिनट के लिए रख दिए थे। अब देख सकते हैं अच्छे से पक रही है। अब इसे हम अच्छे से एक बार चला लेंगे, फिर से इसे कवर करके पाँच मिनट में रख देंगे। ये पंद्रह से बीस मिनट अच्छे से पकता है तो बहुत अच्छा लगता है। अब हमने और पाँच मिनट इसे पका लिए है। अब ये हमारी pav bhaji रेडी हो गई। हमसे हाफ़ लेमन जूस डाल देंगे, थोड़ा सा हरी धनिया, वन टीस्पून बटर डाल देंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से पक गई है, pav bhaji बन के रेडी हो गई। अब देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, इससे ज़्यादा हमें ठीक नहीं करना। अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, ऐसे साइड में रख लेंगे। जब ये ठंडी हो जाएंगी तो थोड़ी और ठीक हो जाएंगी। अब हमें मसाला पाव बनाना है, उसके लिए हमने यहाँ पे चार पाव ले लिए, रेड चिली पाउडर और दो टेबल स्पून भर के अमूल बटर ले लिए। अब इसे हम कट कर लेंगे इस तरीके से, जैसे हम बाहर स्ट्रीट स्टाइल में कैसे फ्राई पाव खाते हैं वैसे ही ये लगते हैं, बहुत मज़े के बनते हैं। अब थोड़ा थोड़ा करके हम बटर लगा लेंगे। ये बटर से बहुत मज़े के बनते हैं। अब इस पर हम लाल मिर्च को इस तरीके से स्प्रिंकल कर देंगे ताकि उसका कलर और अच्छे से हो जाए। चार पाव को हम इसी तरह से कट करके बटर लगा देंगे और मिर्च पाउडर। अब यहाँ पे हमने एक पैन रख दिए है, उसमें थोड़ा सा वन टेबल स्पून भर के ऑयल डाल देंगे। इससे क्या से अच्छी शाइन भी आ जाएगी और ये अच्छे से फ्राई भी हो। थोड़ा सा और हमने बटर लगा दिए है। गैस की फ्लेम को स्लो रख देंगे। अब हम इसमें pav bhaji जो हमने बनाया उसमें से एक टीस्पून हमने डाल दिए, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब बटर और मिर्च पाउडर लगाए पाव डाल देंगे। इस तरीके से हम पूरा मसाला और बटर इस तरीके से लगा लेंगे ताकि पाव अच्छे से फ्राई हो जाए। देख सकते हैं कितना अच्छा कलर लग रहा है, सेम स्ट्रीट स्टाइल लग रहा है। अब पूरी तरह से हम अच्छे से फैलाते हुए इसे बटर और जो भी साइड साइड में लगा पहुँच के ले लेंगे ताकि और अच्छे से शाइनी दिखे ये। इसे हमें हार्ड नहीं करना है पाव को, बस ये अच्छे से फ्राई हो जाए तब तक हमने इसे कर लिए। इसी तरह से हमें जितने पाव करना है उतना हम कर लेंगे। अब हमारे पाव फ्राई हो गए हैं। अब इसे हम सर्विंग प्लेट में निकाल देंगे। अब pav bhaji भी देख सकते हैं थोड़ी हल्की सी ठंडी हो गई तो ठीक हो गई है, बस हमें इतनी ही चाहिए था। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल दें। हमने प्याज और लेमन के साथ इसे सर्व कर लिए हैं। अब हमने पाव जो फ्राई किए वो डाल देंगे, बटर डाल देंगे थोड़ा सा और हरी धनिया डाल देंगे। लग रही है ना टेम्पटिंग, ये जितना दिखने में टेम्पटिंग है उससे कहीं ज़्यादा डिलीशियस भी बनती है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएंगे। अगर आपको हमारी सिंपल और इजी रेसिपी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।